हेलो फ्रेंड्स, आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस क्लास में हम कक्षा 9 क्षितिज विषय के अध्याय 7 mere bachpan ke din के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। हमने चैप्टर 1 से लेकर 6 तक के सभी चैप्टर के question answer अच्छे से सॉल्व कर लिए हैं। तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां जाकर आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो क्लास शुरू करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न दिया हुआ है, मैं उत्पन्न हुई तो मेरी बड़ी खातिर हुई और मुझे वह सब नहीं सहना पड़ा जो अन्य लड़कियों को सहना पड़ता है। इस कथन के आलोक में आप यह पता लगाएं कि उस समय लड़कियों की दशा कैसी थी और लड़कियों के जन्म के संबंध में आज कैसी परिस्थितियां हैं। यानी कि यहाँ पर जो लेखिका है वो कह रही है कि जब मैं पैदा हुई तो उस समय मुझे बाकी लड़कियों की तरह अन्य प्रकार की जो यातना या दुख होते हैं वो सहने नहीं पड़े। तो इस संबंध में आपको बताना है कि उस समय लड़कियों की दशा कैसी थी जिस समय लेखिका का जन्म हुआ है और आज के समय में लड़कियों के जन्म के संबंध में कैसी परिस्थितियां है, इसके बारे में हमें बताना है। तो सबसे पहले हम उस समय के बारे में बताते हैं जब मैं इस लेखिका का जन्म हुआ था। तो उस समय अर्थात सन 1900 के आसपास भारत में लड़कियों की दशा अच्छी नहीं थी। जिस समय उस लेखिका का जन्म हुआ है उस समय लगभग कौन सा सन था, सन 1900 का समय था। तो उस समय भारत में लड़कियों की जो दशा थी वो अच्छी नहीं थी। प्राय उन्हें जन्म देते ही क्या कर दिया जाता था, मार दिया जाता था। उन्हें क्या समझा जाता था, उन्हें बोझ समझा जाता था। और यदि उनका जन्म हो जाता था तो पूरे घर में क्या छा जाता था, एक मातम छा जाता था। महादेवी वर्मा अपने एक संस्मरण में लिखती है कि बैंड वाले, नौकर चाकर सब लड़का होने की प्रतीक्षा में खुश बैठे रहते थे, लेकिन जैसे ही लड़की होने का समाचार मिलता सब चुपचाप क्या हो जाते, विदा हो जाते। यानी उस समय लड़कियों की समाज में स्थिति क्या थी, काफी कमजोर थी। समाज में उनको कोई आदर भाव नहीं था। अगर किसी के घर लड़की का जन्म होता था तो फिर समझ लीजिए उसकी कोई किसी भी प्रकार की कोई इज्जत नहीं की जाती थी और लड़के के जन्म को ही प्राथमिकता दी जाती थी। ऐसे वातावरण में लड़कियों को कम भोजन देना, उन्हें घर के कामों में लगाना, पढ़ाई लिखाई से दूर रखना आदि बुराइयों का पनपना क्या था, स्वाभाविक था। ठीक है, तो उस समय लड़कियों की जो दशा थी वो काफी क्या थी, निम्न स्तर की थी और लोग लड़कियों को समाज में इतना महत्व प्रदान नहीं किया जाता था। लेकिन इसी संदर्भ में अगर हम आज की बात करें तो आज लड़कियों के जन्म में के संबंध में जो स्थितियां है वो थोड़ी सी बदली है। ठीक है, पढ़े लिखे लोग लड़का लड़की के अंतर को क्या करते हैं, धीरे धीरे कम करते जा रहे हैं। बहुत सारे जागरूक लोग लड़कियों का भी उसी तरह स्वागत और सत्कार करते हैं जैसे लड़के का किया जाता है।
शहरों में लड़कियों को लड़कों की तरह पढ़ाया लिखाया भी जाता है, परंतु लड़कियों के साथ भेदभाव अभी भी पूरी तरह समाप्त नहीं हुआ। आज जितने भी भ्रूण हत्याएं हो रही है, लड़कियों के जन्म को रोकने के लिए ही हो रही है, क्योंकि आज भी कई सारे समाज और वर्ग ऐसे हैं जो लड़कियों के जन्म को उचित नहीं मानते, वो केवल वंश वृद्धि के लिए लड़कों के जन्म को ही उचित मानते हैं। देश में लड़के लड़कियों का अनुपात आज भी बिगड़ता जा रहा है। आश्चर्य की बात यह है कि महानगरों में सबसे कम लड़कियां कहाँ पर है? चंडीगढ़ में है, जो देश का एक उन्नत शहर माना जाता है। वहां न शिक्षा कम है और न ही धन वैभव, धन और वैभव, फिर भी लड़कियां और लड़कियों का अनुपात निरंतर कम होता जा रहा है। वास्तव में लड़कियों के जन्म को रोकना वहां के निवासियों की मानसिकता पर निर्भर करता है कि वो लोगों की जो सोच है, अगर वो लोगों की सोच बदल जाए, तो लोगों की अगर सोच बदल जाएगी तो निश्चित रूप से आज जो लड़कियों के साथ अन्य प्रकार की भ्रूण हत्या और अन्य प्रकार का जो भेदभाव हो रहा है वो निश्चित रूप से समाप्त हो जाएगा। ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न, लेखिका उर्दू फारसी क्यों नहीं सीख पाई? तो इसका जवाब हो जाएगा कि लेखिका की जो रुचि थी वो उर्दू और फारसी सीखने में नहीं थी। उसे लगता था कि वह उर्दू और फारसी नहीं सीख सकती है। उसे उर्दू फारसी पढ़ाने के लिए जब मौलवी साहब आते थे तो वह चारपाई के नीचे छिप जाती थी। मौलवी साहब ने धीरे धीरे पढ़ाने आना क्या कर दिया, बंद कर दिया, और इस प्रकार वह उर्दू फारसी भाषा नहीं सीख पाई। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, लेखिका ने अपनी मां के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं का उल्लेख किया है? तो इसका जवाब हो जाएगा कि लेखिका ने अपनी मां के हिंदी प्रेम और लेखन और गायन के शौक का वर्णन किया है। वे हिंदी और संस्कृत जानती थी, इसीलिए इन दोनों भाषाओं का प्रभाव महादेवी पर भी पड़ा। महादेवी भी महादेवी की माता कैसी थी? धार्मिक स्वभाव की महिला थी। वे पूजा पाठ किया करती थी। सवेरे कृपा निधान पंछी पद पंछी बन बोले पद गाती थी, साथ ही प्रभाती गीत गाती थी, शाम को मीरा के पद गाती थी और वे क्या करती थी, लिखा भी करती थी। तो इस तरह महादेवी वर्मा ने अपनी मां की इन विशेषताओं का जिक्र किया है। अगला प्रश्न, जवारा के नवाब के साथ अपने पारिवारिक संबंधों को लेखिका ने आज के संदर्भ में स्वप्न जैसा क्यों कहा है? तो इसका जवाब हो जाएगा हमारे सामने कि जवारा के नवाब के साथ अपने पारिवारिक संबंधों को लेखिका ने आज के संदर्भ में कैसा बताया है? सपने जैसा बताया है, क्योंकि जो जवारा के नवाब और लेखिका का परिवार अलग अलग धर्म के होकर भी क्या रखते थे? एक दूसरे से बहुत ही अधिक आत्मीय संबंध रखते थे। उनमें भाषा और जाति की दीवार बाधक नहीं थी। दोनों परिवार एक दूसरे के परिवारों को मिलजुल कर मनाते थे, एक दूसरे के त्योहारों को, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा त्योहारों को मिलजुल कर मनाते थे। वे एक दूसरे को यथोचित संबंधों की डोर से बांधे हुए थे। वे चाची, ताई, देवर, दुल्हन जैसी आत्मीयता भरे रिश्तों से जुड़े थे। ऐसा वर्तमान में दुर्लभ हो गया है। आज दो अलग अलग समाज या वर्ग के बीच में इस प्रकार का रिश्ता बहुत ही कम देखने को मिलता है, ठीक है। इसी कारण लेखक लेखिका ने इसे आज के जमाने में एक स्वप्न की तरह बताया है। अगला प्रश्न है, जेबुनिसा महादेवी वर्मा के लिए बहुत काम करती थी। जेबुनिसा के स्थान पर यदि आप होती तो महादेवी से आपकी क्या उपेक्षा होती, ये हमें बताना है। तो इसका जवाब हो जाएगा कि जेबुनिसा के स्थान पर अगर मैं महादेवी के लिए कुछ काम करती तो मैं संबंधों के आधार पर उनसे क्या करती, अपेक्षा करती कि मेरे संबंध उनके साथ कैसे हैं, जैसे संबंध होते उस संबंध के आधार पर मैं उनसे अलग-अलग प्रकार की आशाएं रखती। अगर मैं नौकरानी के रूप में उनकी सहायता करती तो उनसे मजदूरी के साथ-साथ प्रेम और आदर की भी अपेक्षा करती। अगर मैं सखी के रूप में उनकी सहायता करती तो बस उनसे प्रेम और स्नेह चाहती। और यदि मैं उनकी प्रशंसिका या कनिष्ठ साथीन के रूप में सहायता करती तो कभी-कभी उनसे कविता भी सुन लेती और साथ ही पढ़ाई में भी सहायता ले लेती। यानी यहाँ पर यह बताया गया है कि अगर जेबुनिसा के स्थान पर मैं होती तो मैं अपने संबंधों के आधार पर महादेवी से अपेक्षा रखती। जैसे मेरे उनके साथ संबंध होते उस संबंध के आधार पर मैं उनसे अलग-अलग प्रकार की अपेक्षाएं रखती। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, महादेवी वर्मा को काव्य प्रतियोगिता में चांदी का कटोरा मिला था। अनुमान लगाइए कि आपको इस तरह का कोई पुरस्कार मिला हो और वह देश हित में या किसी आपदा निवारण के काम में देना पड़े तो आप कैसा अनुभव करेंगे अथवा करेगी। ठीक है, तो देखें, मुझे चांदी के कटोरे जैसा अगर कीमती पुरस्कार मिला हो और अगर देश हित की बात आ जाए तो मैं ऐसे पुरस्कार को खुशी खुशी दे देता, क्योंकि देश के हित से बड़ा कुछ भी नहीं होता। देश के हित में ही देशवासियों का हित निहित होता है। ऐसा करके मुझे दुगुनी खुशी प्राप्त होती और मैं गौरवान गौरवान्वित महसूस करता अथवा करती। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, पाठ यहाँ पर देखो प्रश्न संख्या सात, आठ और नौ को नहीं किया गया क्योंकि वो आपके परीक्षा उपयोगी नहीं है और किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण नहीं है, अतः मैंने उन प्रश्नों को नहीं किया। पाठ से निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द ढूंढकर लिखिए। तो देखें, विद्वान, विद्वान का विलोम शब्द क्या होगा? मूर्ख।
फिर अनंत, तो अनंत का क्या होगा? संक्षिप्त। फिर निरपराधी का अपराधी, दंड का पुरस्कार और शांति का अशांति। अगला प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों से उपसर्ग प्रत्यय अलग कीजिए और मूल शब्द बनाइए। हमारे सामने कुछ शब्द दिए गए हैं, इनमें से हमें उपसर्ग, प्रत्यय और मूल शब्द को अलग अलग करना है। तो देखें, हमने यहाँ पर एक भाग में उपसर्ग लिखा है, एक प्रत्यय और एक मूल शब्द। सबसे पहले बात करते हैं निराहारी की। तो इसमें उपसर्ग क्या है? नीर है, प्रत्यय ई है और मूल शब्द क्या है? आहार है। फिर बात करें सांप्रदायिकता की, तो यहाँ पर उपसर्ग कोई नहीं है। प्रत्यय की बात करें तो एक और ता, ये दो प्रत्यय हैं और मूल शब्द क्या है? संप्रदाय। तीसरा अप्रसन्नता, तो यहाँ पर उपसर्ग क्या है? अ, प्रत्यय क्या है? ता और मूल शब्द क्या है? प्रसन्न। फिर बात करें अपनापन, तो यहाँ पर उपसर्ग कोई नहीं है, प्रत्यय पन है और मूल शब्द अपना है। उपसर्ग क्या होते हैं? वे शब्द अथवा शब्दांश जो किसी शब्द के आगे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। प्रत्यय क्या होते हैं? वे शब्द या शब्दांश जो किसी मूल शब्द के पीछे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, वे क्या कहलाते हैं? वे प्रत्यय कहलाते हैं। फिर बात करें किनारीदार, तो यहाँ पर उपसर्ग कोई नहीं है, दार प्रत्यय है और किनारी क्या है? मूल शब्द है। फिर है स्वतंत्रता, तो यहाँ पर स्वम क्या है? उपसर्ग है, प्रत्यय ता है और तंत्र क्या है? मूल शब्द है। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न संख्या बारह, निम्नलिखित उपसर्ग और प्रत्ययों की सहायता से दो दो शब्द बनाइए। तो देखें, सबसे पहले हम उपसर्ग पर आधारित बना रहे हैं अनुपसर्ग। अनुपसर्ग अनुपसर्ग से देखो अन्वेषण और अनशन। फिर अउपसर्ग से असत्य और अन्याय, सत उपसर्ग से सच्चरित्र और सत्क्रम, सब से स्वराज और स्वाधीन, दूर से दुर्जन और दुर्व्यवहार। फिर हम बात करें प्रत्यय की, तो दार प्रत्यय से किनारेदार और दुकानदार, हार प्रत्यय से पालनहार और तारनहार, वाला से फल वाला और मिठाई वाला, और अनीय से दर्शनीय और आदरणीय। अगला प्रश्न, पाठ में आए सामासिक पद छांट कर उनका विग्रह कीजिए। जैसे पूजा पाठ, तो पूजा पाठ का विग्रह क्या हो जाएगा? पूजा और पाठ। इसी तरह पाठ में कुछ और अन्य सामासिक पद आए हैं, उनको हमें लिखना है। तो देखिए, हमने एक सारणी बनाई है, एक भाग में समस्त पद, दूसरे भाग में विग्रह, उसका विग्रह और तीसरे भाग में समास का नाम। तो पहला पद देखे परम धाम, तो उसका विग्रह क्या हो जाएगा? परम धाम है जो, और समास कौन सा होगा? बहुव्रीहि। कौन सा होगा? बहुव्रीहि, क्योंकि यहां पर एक तीसरा अर्थ निकल रहा है। क्योंकि बहुव्रीहि समास कौन सा होता है? बहुव्रीहि समास वो समास होता है जिसमें एक अन्य तीसरे अर्थ की प्रधानता होती है। तो यहाँ पर परम धाम का मतलब किससे है? सवर्ग से है, और इसी कारण से यहाँ पर कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास है। फिर बात करें कुल देवी, तो कुल की देवी, यहाँ पर कौन सा समास है? तत्पुरुष। क्या, क्यों यहाँ पर कारक विभक्ति की का उपयोग हुआ है।
फिर बात करें पहले पहल, पहले पहल का मतलब है सबसे पहले, और यहाँ पर कौन सा शब्द समास है? अव्ययी भाव, ठीक है। फिर पंचतंत्र, तो पंचतंत्रों का समाहार, इसमें कौन सा समास है? द्विगु समास है। फिर बात करें उर्दू फारसी, तो उर्दू और फारसी इसमें दोनों शब्द प्रधान है, अतः कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। फिर बात करें रोने धोने, तो यहाँ पर भी दोनों शब्द क्या है? दोनों शब्द प्रधान है, रोने और धोने, तो यहाँ पर भी द्वंद्व समास है। फिर बात करें आगे कृपा निधान, तो कृपा के निधान, यहाँ पर कौन सा है? नहीं विभक्ति चिन्ह है, तो तत्पुरुष समास। फिर प्रचार प्रचार, तो यहाँ पर द्वंद्व समास। फिर बात करें कवि सम्मेलन, तो कवियों का सम्मेलन, यहाँ पर तत्पुरुष। फिर सत्याग्रह, तो सत्य के लिए आग्रह, यहाँ पर भी तत्पुरुष। फिर जेब खर्च, तो जेब के लिए खर्च, यहाँ पर भी तत्पुरुष। फिर छात्रावास, तो छात्रों के लिए आवास, यहाँ पर भी तत्पुरुष। फिर जन्मदिन, जन्म का दिन, यहाँ पर भी तत्पुरुष। फिर निराहार, तो बिना आहार, यहाँ पर नन तत्पुरुष, क्योंकि नकारात्मक भाव उत्पन्न हो रहा है, ठीक है। फिर ताई चाची, तो ताई और चाची दोनों प्रधान शब्द है, अतः द्वंद्व समास। तो ये आपका प्रश्न संख्या तेरहवा था। आगे देखो चौदह और पंद्रह वो भी काम के नहीं है। प्रश्न संख्या सोलह, कल्पना के आधार पर बताइए कि लड़कियों की संख्या कम होने पर भारतीय समाज का रूप कैसा होगा। तो देखें, लड़कियों की संख्या कम होने पर भारतीय समाज का जो स्वरूप है वो काफी कैसा होगा? विकृत होगा। उससे समाज संतुलन क्या हो जाएगा? समाज का संतुलन बिगड़ जाएगा। लड़कों के लिए बहुओं की समस्या क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। ऐसी स्थिति में महिलाओं की खरीद फरोख्त की घटना क्या होगी? बढ़ जाएगी। समाज में अनैतिकता, दुराचार, बलात्कार, अपहरण जैसी घटनाएं क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। समाज में अव्यवस्था का वातावरण होगा, जिससे चारों ओर क्या फैलेगी? अशांति फैलेगी। लड़कियों की संख्या यदि और कम होगी तो एक दिन समाज में ऐसा समय आएगा जब हर लड़की को द्रौपदी बनने पर विवश होना पड़ेगा, ठीक है। तो इस प्रकार अगर लड़कियों के साथ इसी तरह बुरे भेदभाव और उनके साथ अमानवीयता होती रही तो एक समय ऐसा आएगा कि हमारे समाज की स्थिति काफी क्या हो जाएगी? काफी विकट खराब हो जाएगी। और ऐसी स्थिति में लड़कों के लिए लड़कियां ढूंढना या बहुआ ढूंढने भी क्या हो जाएगी? मुश्किल हो जाएगा और समाज का अस्तित्व भी खतरे में पड़ जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। क्लास देखने के लिए सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।